नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk Tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है Uttarakhand GK mix one liner series. इस सीरीज में जैसा आप जानते हैं उत्तराखंड की सभी किताबों का मिक्स रिवीजन हम यहां पर करते हैं। इसमें आपकी सारी जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं उनके मिक्स क्वेश्चन आंसर आपको देखने को मिलते हैं। सिर्फ क्वेश्चन आंसर देखने को नहीं मिलते, उनसे रिलेटेड जितने आपके फैक्ट होते हैं उनको भी साथ-साथ में कवर करते हुए चलते हैं। ज़्यादातर फोकस इस सीरीज में हमारा उन क्वेश्चंस पे होता है जो आपको एक बार में यानी वन टाइम में याद नहीं हो पाते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस को, सिलेक्टेड क्वेश्चंस को, और इसमें आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी देखने को मिलते हैं और कुछ आपको यूनिक प्रश्न भी देखने को मिलते हैं। ये हमारी इस सीरीज की सत्रहवीं क्लास है। अगर आपने इससे पहले की क्लासेस को नहीं देखा है आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, देवप्रयाग में संस्कृत पाठशाला का निर्माण किसने करवाया था? तो देवप्रयाग के अंदर यानी टिहरी के अंदर संस्कृत पाठशाला ये स्थापित करवाई थी भवानी शाह ने। अठारह सौ बासठ में इन्होंने देवप्रयाग में संस्कृत पाठशाला की स्थापना करी, इसको याद करेंगे, ठीक है। भवानी शाह कौन थे? तो सुदर्शन शाह के बाद हेनरी रैमजे की मदद से यानी अंग्रेजों की मदद से गद्दी पर बैठे थे भवानी शाह। आप जानते हैं सुदर्शन शाह की मृत्यु के बाद एक छोटा सा घटनाक्रम होता है। सुदर्शन शाह की मृत्यु के बाद जो शेर सिंह थे, इनके पुत्र, ये शेर शाह के नाम से गद्दी पर बैठ जाते हैं। लेकिन बाद में ब्रिटिश यानी रैमजे यहां पर हस्तक्षेप करता है और भवानी शाह को यहां का शासक बनाता है। तो क्वेश्चन आएगा, सुदर्शन शाह के उत्तराधिकारी कौन थे? तो आप बताएंगे भवानी शाह। क्वेश्चन आएगा, सुदर्शन शाह के तत्काल बाद गद्दी पर कौन बैठा? आप बताएंगे शेर शाह। कौन सा पंवार शासक अंग्रेजों की मदद से गद्दी पर बैठा? भवानी शाह, ठीक है। भवानी शाह के ही काल में बद्री सिंह असवाल के नेतृत्व में अठूर इलाके में कृषक आंदोलन भी हुआ। क्वेश्चन आता है, अठूर विद्रोह किसके काल में हुआ? यह विद्रोह अठारह सौ इकसठ में हुआ, भवानी शाह के काल में, ठीक है। और बाद में फिर इस विद्रोह का दमन भी हेनरी रैमजे करता है। यहां पर आकर वो एक भू व्यवस्था करता है, बारह आना बीसी भू व्यवस्था, ठीक है, यानी कि बीस नाली भूमि पर बारह आना कर वो फिक्स कर देता है। तो बारह आना बीसी भू व्यवस्था अठारह सौ इकसठ में होती है, रैमजे करता है अठूर इलाके में, ठीक है। रवाई जौनपुर क्षेत्र में तलाक के समय लिया जाने वाला कर कौन सा था? तो कौन सा कर रवाई जौनपुर के क्षेत्र में तलाक के समय में लिया जाता था? कर का नाम है मिलासरा कर। इसका नाम आपने याद करना है। ऐसे यूनिक क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में UKSSSC के द्वारा अधिकतर बन जाते हैं। तो मिलासरा कर ये क्या कर था? यह तलाक के समय रवाई जौनपुर क्षेत्र में लिया जाता था, ठीक है। इस कर को नरेंद्र शाह के द्वारा समाप्त कर दिया जाता है। दोनों बातें याद रखेंगे, ठीक है।
गोरखाकालीन न्याय की दिव्य व्यवस्था को किस कमिश्नर के काल में खत्म किया गया था? तो आप जानते हैं न्याय की दिव्य व्यवस्था गोरखाओं के काल में प्रचलित थी और इसको खत्म किया गया अंग्रेजों के काल में। जब ब्रिटिश यहां पर आए तो उन्होंने दिव्य प्रथा को खत्म किया। किसके काल में जाकर प्रॉपर तरीके से खत्म हुई? ये हुई गोबान के काल में। इसको ध्यान रखना है, ठीक है। जो गोरखाओं की न्याय की प्रथा थी, दिव्य व्यवस्था, किसके काल में खत्म की गई? गोबान के काल में। गोबान कुमाऊं का तीसरा कमिश्नर था। सबसे पहला आता है ई गार्डनर, उसके बाद बनता है विलियम ट्रेल। ट्रेल के बाद गोबान को यहां पर कमिश्नर नियुक्त किया गया था। 1836 से लेकर 1838 तक ये कुमाऊं का कमिश्नर रहा था, ठीक है। इसके काल की एक इंपॉर्टेंट घटना तो ये है और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट घटना ये है, दास प्रथा पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाने वाला कमिश्नर भी गोबान था, ठीक है। इसके ऊपर कई सारे आरोप लगते हैं और इन आरोपों की जांच के लिए कौन आता है यहां पर, उसका नाम था मार्टिन बर्ड। क्वेश्चन आएगा, मार्टिन बर्ड नामक अधिकारी किस कमिश्नर की जांच के लिए आया था? गोबान की जांच के लिए। और अपनी जांच में इसने गोबान को दोषी यहां पर पाया, इसकी शासन की आलोचना करी और 1838 में गोबान को कमिश्नर के पद से बर्खास्त कर दिया जाता है। तो ये पूरा घटनाक्रम जो आपने याद करना है, ठीक है। एक क्वेश्चन यहीं पर याद कर लीजिए। हमने बोला दासता के ऊपर, दास प्रथा के ऊपर पूर्णतः प्रतिबंध कौन लगाता है? गोबान लगाता है। अगर पूछेगा टिहरी रियासत में किसने लगाया, तो नाम याद करेंगे कर्नल यंग के द्वारा टिहरी रियासत में दास प्रथा को पूर्णतः प्रतिबंधित किया गया। किस दर्रे को पिंडारी कांडा के नाम से भी जाना जाता है? तो पिंडारी कांडा ये बोला जाता है ट्रेल दर्रे को। ये भी एक नया प्रश्न है, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। ट्रेल दर्रा आपके बागेश्वर और पिथौरागढ़ को जोड़ता है। इस दर्रे की खोज विलियम ट्रेल ने 1830 में मलक सिंह बूढ़ा के सहयोग से करी थी। क्वेश्चन आता है किसने खोज करी, आप बताएंगे विलियम ट्रेल ने। कब करी? 1830 में। किसके सहयोग से करी? मलक सिंह बूढ़ा, ठीक है। और इसी का अन्य नाम है पिंडारी कांडा। राज्य का सबसे बड़ा बायोडायवर्सिटी पार्क कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड का सबसे बड़ा बायोडायवर्सिटी पार्क ये हल्द्वानी में है। 2020 में ही इसका उद्घाटन किया गया था। किस वृक्ष को उत्तराखंड का वरदान कहा जाता है? तो उत्तराखंड का वरदान बांज वृक्ष को बोला जाता है। ये क्वेश्चन भी पेपर में आया है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, विश्व में बांज वृक्ष की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो पूरी दुनिया में बांज वृक्ष की 40 प्रजाति हैं और उत्तराखंड में इसकी 5 प्रजातियां पाई जाती हैं।
बांज वृक्ष किस प्रकार का वृक्ष है? तो बांज वृक्ष यहाँ एक प्रकार का शीतोष्ण कटिबंधीय वृक्ष है। किस ऊंचाई पर पाया जाता है बांज वृक्ष? तो यह आपके 1800 से लेकर 2700 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। किस प्रकार का है? शीतोष्ण कटिबंधीय वृक्ष, इसको ध्यान रखेंगे। बांज वृक्ष का वनस्पतिक नाम क्या है? तो बांज वृक्ष का वानस्पतिक नाम है क्वार्कस ल्यूकोटाइकोफोरा, ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। किस वृक्ष को शिव की जटा भी कहा जाता है? तो शिव की जटा भी बांज वृक्ष को ही बोला गया है, ठीक है। राज्य में स्थित किस वृक्ष की छाल से कत्था बनाया जाता है? तो कत्था किस वृक्ष की छाल से बनता है? खैर वृक्ष की छाल से। ये क्वेश्चन जीके के लिए भी इंपॉर्टेंट है और उत्तराखंड के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि राज्य में आपसे वनों को लेकर के, वृक्षों को लेकर लगातार क्वेश्चन बनते हैं। पहले भी पेपर में आया है और जीके में भी ये क्वेश्चन अलग-अलग स्टेट में पूछा गया है कि जो कत्था बनता है कौन से वृक्ष से प्राप्त होता है? खैर वृक्ष से, ठीक है। किसके तनों से कागज प्राप्त किया जाता है? तो कागज बनाया जाता है भोजपत्रों के तनों से, इसको भी ध्यान रखेंगे। उत्तराखंड राज्य ने अपना पंचायती राज अधिनियम कब लागू किया? तो राज्य के द्वारा अपना पंचायती राज अधिनियम 4 अप्रैल 2016 को लागू किया गया था। गोरखा और अंग्रेज युद्ध का तात्कालिक कारण क्या था? तो अंग्रेजों और गोरखाओं के मध्यों में जो आंग्ल गोरखा युद्ध हुआ था, इसका तात्कालिक कारण था गोरखपुर का बुटवल प्रांत, ठीक है। बुटवल प्रांत यहां पर अंग्रेजों के अधीन हुआ करता था, गोरखाओं ने इस पर अधिकार किया। कई सारी कोशिशें करी अंग्रेजों के द्वारा, लेकिन वो नहीं माने। एक दो बार अंग्रेजों ने कब्जा किया, लेकिन दोबारा से गोरखा इसे अपने अधिकार क्षेत्र में ले लेते। तो यहीं से इनका जो मुख्य तात्कालिक कारण था वो बुटवल प्रांत था। लॉर्ड मोयरा ने गोरखाओं के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कब की थी? लॉर्ड मोयरा यानी कि हेस्टिंग की बात हो रही है, उस समय भारत का जो गवर्नर जनरल था वो हेस्टिंग था। हेस्टिंग के द्वारा गोरखाओं के विरुद्ध युद्ध की घोषणा नवंबर 1814 में करी गई थी, ठीक है। देहरादून के खलंगा किले अथवा नाला पानी किले के युद्ध में कौन सा अंग्रेजी कर्नल मारा गया था? तो देखिए, जब यहां पर गोरखाओं के ऊपर आक्रमण किया अंग्रेजों ने, तो चार तरफ से यहां पर आक्रमण किया। चार सेनापतियों को यहां पर भेजा गया। सबसे पहले आता है जनरल मार्ले, इसको बिहार के रास्ते नेपाल के ऊपर आक्रमण करवाया गया। इससे एक आता है जनरल वुड, ये गोरखपुर यानी बुटवल प्रांत पर आक्रमण करता है। तीसरा था जनरल जिलेस्पी, ये देहरादून के रास्ते गोरखाओं पर आक्रमण करता है। और चौथा था जनरल ऑक्टरलोनी, जो सतलज नदी के किनारे से गोरखाओं पर आक्रमण करता है, यानी हिमाचल की तरफ से आक्रमण करता है। तो जो तीसरा आपका जनरल है जिलेस्पी, देहरादून पर आक्रमण करता है। खलंगा के किले में या नाला पानी के युद्ध में गोरखा जो यहाँ पर सेनापति था बलभद्र थापा, उसके साथ इसका युद्ध होता है और इस युद्ध में जिलेस्पी मारा जाता है। ये क्वेश्चन एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है कि खलंगा का युद्ध किसने लड़ा, तो यहां पर जिलेस्पी और बलभद्र थापा के मध्य में हुआ। कौन यहां पर मारा गया? जनरल जिलेस्पी, ठीक है। ब्रिटिश जनरलों में योग्यतम सेनापति कौन था? जैसे मैंने आपको बताया चार जनरल यहां पर भेजे गए थे अलग-अलग दिशाओं से। सबसे योग्यतम था ऑक्टरलोनी, जो सतलज के किनारे से आक्रमण कर रहा था, यानी हिमाचल की साइड से। उनमें सबसे योग्यतम ऑक्टरलोनी था, ठीक है। गार्डनर और बम शाह के बीच संधि कब होती है? तो जो एडवर्ड गार्डनर था, इसके और बम शाह के बीच में जो अंतिम गोरखा सूबा था, इन दोनों के बीच में एक संधि होती है 27 अप्रैल 1815 को। ये वो संगौली की संधि नहीं थी जो 4 मार्च 1816 को पुष्टि की जाती है, उसे भी आगे देखेंगे वो कौन सी संधि थी, ठीक है। तो आपको पूछा जाएगा गार्डनर और बम शाह के बीच में संधि कब हुई? 27 अप्रैल 1815। एक और संधि होती है जिसका नाम आपको याद रखना है मलावगढ़ की संधि। मलावगढ़ की संधि 15 मई 1815 को होती है और यह संधि अमर सिंह थापा और ऑक्टरलोनी के बीच में होती है। इन दोनों संधियों को आपने याद करना है। नेक्स्ट है, नेपाल नरेश रण बहादुर शाह के गुरु कौन थे? तो नेपाल नरेश था रण बहादुर शाह। इसके जो राजगुरु थे उनका नाम था गजराज मिश्र। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए हो जाता है कि इसी गजराज मिश्र के साथ एक संधि होती है 2 दिसंबर 1815 को। कौन करता है? एक अंग्रेज करता है जिसका नाम होता है ब्रैडशॉ। तो अंग्रेज अधिकारी ब्रैडशॉ और गजराज मिश्र, ये कौन है? रण बहादुर शाह के राजगुरु। इन दोनों के बीच में एक संधि होती है 2 दिसंबर 1815 को और इसी संधि की आगे जाकर पुष्टि होती है 4 मार्च 1816 को, जिसे हम संगौली की संधि कहते हैं। तो वास्तविक तौर पर वो संधि 2 दिसंबर को होती है इन दोनों के बीच में। नेपाल इसको नहीं मान रहा होता। आखिरकार जब ब्रिटिश सेना काठमांडू के नजदीक पहुंच जाती है तब नेपाल इस संधि की पुष्टि करता है 4 मार्च को। तो ऑफिशियली होती है 4 मार्च को, शुरुआत में होती है 2 दिसंबर को, ठीक है। राय बहादुर पदवी से सम्मानित होने वाले प्रथम गढ़वाली कौन था? तो राय बहादुर पदवी सबसे पहले किसको दी गई थी? लक्ष्मू कठैत को दी गई। इनका नाम भी आपने याद करना है, ठीक है। जो लक्ष्मू कठैत थे ये प्रताप शाह के समकालीन थे। प्रताप शाह के काल में एक प्रथा चलती थी, एक कर चलता था, पाला बिसाऊ टैक्स। इसके खिलाफ इन्होंने विद्रोह किया था। रवाई परगने के ये शासक थे, ठीक है।
नेक्स्ट है, टिहरी में आधुनिक किसान आंदोलन का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो टिहरी में आधुनिक किसान का किसान आंदोलन का जन्मदाता ये गोपाल सिंह राणा को बोला जाता है। किस ग्रंथ में उत्तराखंड का नाम ऊशी नगर भी मिलता है? तो उत्तराखंड का नाम ऊशी नगर हमें ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद में उत्तराखंड के कई सारे नाम मिलते हैं, ब्रह्मपुर मिलता है, मनुष्यों की प्रणभूमि मिलता है, साथ में ऊशी नगर भी मिलता है। केदारखंड में मंदाकिनी को क्या बोला गया है? तो केदारखंड किसका पाठ है? स्कंद पुराण का पाठ है। स्कंद पुराण में मंदाकिनी नदी को क्षीरधारा बोला गया है। तालेश्वर ताम्रपत्र में किस भाषा और लिपि का प्रयोग किया गया है? तालेश्वर ताम्रपत्र की अगर हम बात करते हैं, पौरव वंश से संबंधित है और इस ताम्रपत्र में संस्कृत भाषा और ब्राह्मी लिपि का इस्तेमाल किया गया है। तालेश्वर ताम्रपत्र में संधि विग्रहक पद किसके लिए इस्तेमाल किया गया है? तो संधि विग्रहक पद ये जो होता था, ये जो अधिकारी होता था, वर्तमान का विदेश मंत्री कहलाता था। जैसे क्वेश्चन अभी आपसे हाल ही में पूछा गया था, रसोईया जो होता था प्रधान, उसे क्या कहते थे? उसे सुपकारपति कहते थे। तो आपको पूछेगा तालेश्वर ताम्रपत्र में या पौरव काल में विदेश मंत्री कौन होता था? संधि विग्रहक। ठीक है, नेक्स्ट है, कत्यूरी शासन में महल का प्रहरी कौन होता था? तो कत्यूरी शासन काल में महल का जो प्रहरी होता था उसे राज द्वारिक बोला जाता था। ठीक है, तीर्थ स्थलों का प्रवेश द्वार और चारों धामों का द्वार किसे कहा जाता है? तो तीर्थ स्थलों का द्वार, चारों धामों का द्वार ये बोला जाता है हरिद्वार को। बोधगया अभिलेख में कुमाऊं के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो बोधगया अभिलेख में कुमाऊं के लिए कमादेश शब्द का इस्तेमाल किया गया है, इसको याद करेंगे। ठीक है, और हम जानते हैं मोहम्मद बिन तुगलक ने एक अभियान किया था, कराचिल अभियान। इस कराचिल अभियान को माना जाता है कि ये इसने कुमाऊं के ऊपर ही किया था। इस अभियान की जानकारी भी हमें इसी बोधगया अभिलेख से मिलती है। ठीक है, मानोदय काव्य में कुमाऊं के लिए किस शब्द का प्रयोग हुआ है? तो मानोदय काव्य में कुर्मांचल इसको बोला गया है। ठीक है, कुमांचल बोला गया है कुमाऊं के लिए मानोदय काव्य में। मानोदय काव्य के रचयिता कौन है? कवि भरत। कवि भरत कौन है? मानशाह और जहांगीर के दरबारी थे। जहांगीर ने इनको ज्योतिक राय की उपाधि भी दी थी। किस काल में कुमाऊं क्षेत्र को उत्तर कौशल भी कहा जाता था? तो कुमाऊं को उत्तर कौशल रामायण काल में बोला जाता था। रुद्रप्रयाग से प्राप्त धारशिल शिलालेख का संबंध किस परमार या पंवार राजा से है? तो पंवार शासकों को ही परमार भी लिखा जाता है। इनका हमें एक शिलालेख मिला है धारशिल से, जिसको धारशिल शिलालेख कहते हैं। पहला क्वेश्चन तो यही, किस वंश का है? परमारों का है। ये हमें रुद्रप्रयाग से मिला है और यह अनंतपाल द्वितीय का है। अनंतपाल द्वितीय उनतीसवां राजा है पंवार वंश का। ठीक है, रानी कर्णावती गढ़वाल के किस शासक की पत्नी थी? रानी कर्णावती की अगर हम बात करें, नाक काटी रानी के नाम से इनको जाना जाता है। यह महीपति शाह की पत्नी थी, ठीक है। दो राजाओं से संबंधित है, एक है महीपति शाह और एक है पृथ्वीपति शाह। महीपति शाह की ये पत्नी थी, पृथ्वीपति शाह की ये माता थी, ठीक है, और इनकी संरक्षिका भी थी, इनको भी याद करेंगे। नाक कटनी रानी के नाम से कौन जानी जाती है? रानी कर्णवती को ही जाना जाता है। इनके काल में शाहजहां ने जो नवाजत खान था उसके नेतृत्व में मुगल सेना को देहरादून पर आक्रमण करने के लिए भेजा। तो रानी ने अपनी सूझबूझ से उसकी सेना को पराजित किया और उसकी सेना के कहा जाता है नाक कान यहां पर कटवा दिए थे। तो नाक काटी रानी कौन कही जाती है? रानी कर्णवती को बोला जाता है, ठीक है। देहरादून में जो आपका करणपुर शहर है इसको बसाने का श्रेय भी किसको जाता है? कर्णवती को जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, कुमाऊं की लक्ष्मीबाई किसे कहा जाता है? तो जैसे हमने लास्ट वीडियो में देखा था, गढ़वाल की झांसी की रानी या गढ़वाल की लक्ष्मीबाई वो बोला जाता है तीलू रौतेली को। इसी प्रकार कुमाऊं की लक्ष्मीबाई जिया रानी को बोला जाता है, ठीक है। जिया रानी कत्यूरी शासक प्रीतम देव या जिनको प्रीतम शाही भी बोला गया है, पिथौरा शाही बोला गया है, जिन्होंने पिथौरागढ़ की स्थापना करी, उनकी पत्नी इनको माना जाता है, ठीक है। तो कत्यूरी नरेश प्रीतम शाह की या प्रीतम देव की पत्नी थी जिया रानी, जिनको कुमाऊं की लक्ष्मीबाई बोला गया है। जिया रानी का बचपन का नाम क्या था? इनके बचपन का नाम था मौला देवी। इसके अलावा इनका उपनाम भी था, इनका उपनाम पिंगला या प्योला भी हमें देखने को मिलता है। ये उपनाम किसके हैं? जिया रानी के हैं। बचपन का नाम क्या था? मौला देवी, ठीक है। जिया रानी की समाधि कहाँ है? तो इनकी समाधि रानी बाग में स्थित है, इसको भी याद करेंगे, ठीक है, नैनीताल में। नेक्स्ट है, गुमानी पंत का जन्म कब और कहाँ हुआ था? देखिए, गुमानी पंत का जन्म 1790 में होता है, काशीपुर में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। इनका मूल नाम क्या था गुमानी पंत का? इनका मूल नाम था लोकनाथ पंत या लोकरत्न पंत, ये इनका मूल नाम था। लोकरत्न भी मिलता है, लोकनाथ भी मिलता है, ठीक है। जो काशीपुर के नरेश थे गुमान सिंह, उनके दरबार में रहते थे, उन्हीं ने इनको गुमानी पंत का नाम दिया। गियर्सन किसे कुमाऊं का प्राचीन कवि मानते हैं? तो जॉर्ज गियर्सन के अनुसार कुमाऊं का प्राचीनतम कवि कौन है? कुमाऊं का आदि कवि कौन है? गुमानी पंत है। गुमानी पंत मूलतः किस भाषा के कवि थे? तो गुमानी पंत मूलतः कुमाऊं के आपने टिक नहीं करना है, संस्कृत भाषा के कवि थे, ठीक है। कुमाऊं का प्राचीन कवि तो माना जाता है, तो कुमाऊनी मत टिक करना, ये आपके संस्कृत भाषा के प्राचीन कवि माने जाते हैं। कुमाऊं के अंदर खड़ी बोली का प्रथम कवि भी इन्हीं को बोला गया है।
भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय किस वर्ष बंगाल से देहरादून स्थानांतरित किया गया था? तो भारतीय सर्वेक्षण विभाग का जो हेडक्वार्टर है यह आपकी शुरुआत में बंगाल में था। इसे सत्रह सौ सड़सठ में बंगाल में स्थापित किया गया। वर्तमान में देहरादून में है। देहरादून में इसे 1942 में लाया गया था, इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, देश के प्रथम वन महाविद्यालय की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो पूरे भारत का पहला वन महाविद्यालय 1878 में स्थापित किया गया था। जब इसे स्थापित किया गया देहरादून के अंदर, इसका नाम रखा गया फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून। ये देश का पहला वन महाविद्यालय था, ठीक है। इसके गठन की जो सलाह दी थी डिट्रिच ब्रैंडिस ने दी थी, और आगे जाके यही आपका एफआरआई बनेगा। और एफआरआई का जो आपका मेन गेट है, मुख्य गेट है, उसका नाम ब्रैंडिस गेट है, इसी के नाम पर है। तो इसको गठित करने की सलाह भी किसने दी थी? डिट्रिच ब्रैंडिस ने दी थी। अठारह सौ चौरासी में इसका नाम बदलकर इंपीरियल फॉरेस्ट स्कूल कर दिया जाता है और 1906 में अनुसंधान कार्य यानी रिसर्च का काम इसके साथ जोड़ दिया जाता है और इसका नाम इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी वर्तमान का जो एफआरआई है वो कर दिया जाता है। इसीलिए आपसे क्वेश्चन बनता है एफआरआई की स्थापना कब हुई? फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट ये बना है 1906 में। पहले ये वन महाविद्यालय था, स्कूल के तौर पे चलता था, लेकिन रिसर्च का काम, अनुसंधान का काम इसे 1906 में दिया गया। इसीलिए एफआरआई की स्थापना 1906 मानी जाती है। आज़ादी के बाद इसका नाम इंडियन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट हो गया। पहले क्या था? इंपीरियल, इंपीरियल की जगह पर इंडियन आ गया, ठीक है। एफआरआई को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा किस वर्ष में मिला? तो डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा यानी विश्वविद्यालय के बराबर का दर्जा इसको 1991 में दिया गया, ठीक है। और एफआरआई ने अपने 100 साल कब पूरे किए? 2006 में। 1878 से स्थापना होती है महाविद्यालय के रूप में, लेकिन अनुसंधान ये 1906 से कर रहा है, तो 100 साल पूरे आप यहां से काउंट करेंगे, यहां से नहीं। एफआरआई का मुख्य भवन किस शैली में बना हुआ है? तो एफआरआई का जो मेन भवन है आपका, यह ग्रीक और रोमन शैली में बना हुआ है, ठीक है। एफआरआई मुख्य भवन के वास्तुविद कौन थे, यानी इसका आर्किटेक्चर कौन है? सीजी ब्लूमफील्ड ने इसका डिजाइन यहां पर बनाया था, यही इसका मेन वास्तुविद है। एफआरआई के मुख्य भवन का उद्घाटन किस वर्ष में किया गया? तो इसका जो हम वर्तमान में देखते हैं जो मेन इसका भवन है, इसका उद्घाटन उन्नीस सौ उनतीस में उस समय का जो वाइसरॉय था इरविन, उसके द्वारा किया गया था। तो काफी इंपॉर्टेंट घटना है, इसको याद करना है। भवन की आधारशिला यानी भवन बनना शुरू होता है 1923 में, 29 में बनकर तैयार होता है। उद्घाटन उस समय का जो वाइसरॉय था इरविन करता है।
एफआरआई के मुख्य गेट का नाम क्या है? तो एफआरआई का जो मेन गेट है इसका नाम ब्रेंडिस गेट है, जैसा हमने ऊपर देखा। हिमालय इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल ट्रस्ट की स्थापना कब हुई थी? तो हिमालयन इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल ट्रस्ट, इसे स्वामी राम के द्वारा जॉली ग्रांट में स्थापित किया गया देहरादून में 1989 में। कुछ जगहों पर लिखा है इसे डायरेक्ट स्वामी राम ने स्थापित किया, कहीं कहीं पर यह दिया गया है कि स्वामी राम के जो अनुयायी हैं उनके द्वारा इसे स्थापित किया गया। दोनों आपने याद करना है क्योंकि एक बार जब ये परीक्षा में आया था तो आयोग ने डायरेक्ट स्वामी राम का नाम यहां पर सही उत्तर माना था, तो दोनों आपने याद करना है। Himalaya institute of hospital trust को विश्वविद्यालय का दर्जा कब दिया गया? तो इसे विश्वविद्यालय का दर्जा 2007 में दिया गया। ठीक है, 1989 में स्थापित होता है और 2007 में इसे विश्वविद्यालय का दर्जा दिया जाता है। दुगड्डा में एकता सम्मेलन कब हुआ था? तो एकता सम्मेलन का आयोजन दुगड्डा में किया गया 1914 में हुआ था और इसकी जो अध्यक्षता करी थी नारायण सिंह के द्वारा इसकी अध्यक्षता करी गई। एकता सम्मेलन बुलाने की सलाह किसने दी थी? विशंबर दत्त चंदोला ने दी थी और अध्यक्षता कौन करते हैं? नारायण सिंह। ठीक है, रामायण काल में हरिद्वार को किस मुनि का आश्रम था? तो देखिए रामायण काल में हरिद्वार में कौन से मुनि का आश्रम था? कपिल मुनि का आश्रम था और इन्हीं के नाम पर हरिद्वार को कपिला या कुपिला भी बोला जाता है। ठीक है, तो रामायण काल में किस मुनि का आश्रम था? कपिल मुनि का। महाभारत काल में हरिद्वार को क्या कहा गया है? तो महाभारत में हरिद्वार को गंगा द्वार कहा गया है। ठीक है, प्राचीन काल में खांडव वन कहाँ स्थित है? तो देखिए महाभारत काल का जो खांडव वन है जहां पर पांडवों ने अपने वनवास का कुछ हिस्सा बिताया था, वो माना जाता है आपके वर्तमान हरिद्वार में ही या जो हरिद्वार के आसपास के जंगल हैं यहीं पर स्थित था। तो इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था हमारा जो हमारी सीरीज है Uttarakhand mix one liner series, जिसमें हम उत्तराखंड की सभी इंपॉर्टेंट किताबों के नोट्स यहाँ पर मिक्स क्वेश्चंस को यहाँ पर पूरी डिटेल के साथ कवर करते हैं। नए पुराने इंपॉर्टेंट यूनिक सारे प्रकार के प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। केवल सिलेक्टेड और एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस को हम यहाँ पर देखते हैं और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को भी पूरी एक्सप्लेनेशन के साथ कवर करते हुए चलते हैं। आज हमने इस सीरीज का सत्रहवां पार्ट यहां पर कवर किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.